नमस्कार मित्रों आपका हमारी चैनल पर स्वागत है सावन सुमवार व्रत कथा भार्तिया हिंदू कैलेंडर के अनुसार पाँच्वा मास शावन का होता है आम बोचाल की भाशा में इसे कई लोग सावन भी कहते हैं यह महीना हिंदूओं के लिए विशेश और पवित्र माना जाता है मान्यता है कि सावन भगवान शिव का पसंदीदा मास होता है सावन मास से सोला सोमवार व्रत की शुरुवात की जाती है सावन मास के सोमवार को वरत रखना बेहत फलदाई और शुब माना जाता है सकन पुरान के अनुसार जब सनत कुमार ने भगवान शिव से पूछा कि आपको श्रावन मास इतना प्रिय क्यों है तब शिव जी ने बताया कि देवी सती ने भगवान शिव को हर जन में अपने पती के रूप में पाने का प्रण लिया था लेकिन अपने पिता दक्ष प्लजापती के भगवान शिव को अप्मानित करने के कारण देवी सती ने योगशिक्ती से शरीर प्याग दिया इसके पश्चात उन्होंने दूसरे जन्म में पार्वती नाम से राजा हिमाले और रानी नैना के घर जन्म लिया उन्होंने युवावस्था में श्रावन महीने में ही निराहा रहकर कथोर व्रत द्वारा भगवान शिव को प्रसंद कर उनसे विवा किया मंचाह जीवन साथी पाने के लिए व्रत इसलिए मान्यता है कि श्रावन में निराहा रह भगवान शिव का व्रत रखने से मंचाह जीवन साथी मिलता है कुवारी लड़कियों और लड़कों को इस महीने विशेश रूप से व्रत करने से शादी के योग बनते हैं साथी श्रावन मास में व्रत रखने से भगवान शिव जीवन के सभी कश्टों का निवारन करते हैं धार्मिक मान्यता के अनसार इस माह के प्रतियेक सोमवार के दिन भगवान शिव का व्रत रखना चाहिए शिवलिंग या शिव प्रतिमा का गंगा जालिया दूद से अभीशेक करना चाहिए भगवान शिव को बेलपत रतिप्रिया होते हैं इसलिए पूजा की सामगरी में इसे अवश्य रखना चाहिए